दोस्तों, ये real kam$utra book है। पिछले वीडियो पे हमने जहाँ तक पढ़ा था उसके बाद से इस चैप्टर से पढ़ना शुरू करते हैं। चैप्टर का नाम बालो प्रकरणम प्रकरणम। तो पिछले अध्याय में ये बताया गया है कि कन्या का विधिपूर्वक वरण किए जाने के बाद, यानी विवाह शादी करके ससुराल लाई गई वधू में विश्वास पैदा करने के लिए तथा उसे आश्वस्त बनाने के लिए किन किन उपायों का प्रयोग करना चाहिए और उसके साथ ब्रह्म, देव, आर्ष और प्रजापत्य विवाह में से किसी एक प्रकार के विवाह से पानी ग्रहण करना चाहिए। तो यह ये हमने पिछले चैप्टर पे, पिछले वीडियो पे पढ़ा था और यहाँ भी यही लिखा हुआ है। किंतु यदि वो चयनित कन्या ब्राह्मण आदि चारों प्रकार के विवाह द्वारा प्राप्त ना हो सके तो गंधर्व, असुर, राक्षस और पिशाच आदि चार प्रकार के विवाह द्वारा लड़की को, औरत को प्राप्त कर लेना चाहिए, जो कि आचार्य के अनुसार ये जो है वो नेगेटिव विवाह में आते हैं, Tamsik vivah में आते हैं, ठीक है। और शिव जी को भी तामसिक ही बोला जाता है। मैंने अब तक जितने भी पुराण पढ़े उसमें यही लिखा है। तो तामसिक का मतलब नेगेटिव होता है, लेकिन कुछ गलत नहीं है तामसिक, वो ऐसा किया करते थे। भीष्म पितामह भी जब अम्बा, अंबिका और अम्बालिका को हरण करने के लिए गए थे तो उन्होंने भी इतने सारे विवाह के बारे में बताया था। देव विवाह तो है ही, ब्रह्म विवाह है, उसके अलावा असुर राक्षस विवाह भी भीष्म पितामह ने बताया था। आप मेरे Mahabharat के वीडियोस में भी पढ़ सकते हैं। तो Mahabharat, वेद, पुराण, राम, Valmiki ramayan या पिछले सारे वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे चैनल के नेम या पिक्चर पे क्लिक कीजिए या फिर मेरे चैनल का नाम यूट्यूब पे सर्च करके प्लेलिस्ट में जाइए। तो प्रस्तुत प्रकरण में आचार्य वात्स्यायन ने नायक का नायिका को अपनी ओर आकृष्ट करने, अपने पर अनुरक्त करने के उपायों का वर्णन किया है और कुछ असमर्थ एवं अयोग्य युवक युवक युवतियों के विवाह के उपाय भी बताए हैं। यानी सब तरह का नियम, सब तरह का सोच उन्होंने बताया है, किसी को रिजेक्ट नहीं किया, सबके सुविधा अनुसार बताया है। आचार्य उन असमर्थ और अयोग्य युवकों की श्रेणियों का वर्णन करते हुए कहते हैं कि गुणयुक्त होने पर भी धनहीन अथवा मध्यस्थ गुणों वाला होने पर हीन कुल का अथवा धनवान होते हुए भी पड़ोसी और माता-पिता एवं भाइयों के परतंत्र अथवा बालकों जैसा स्वभाव वाला और दूसरों के घरों में आने जाने वाले युवक को अलभ्य होने से कुलीन कन्या का वरण ना करे अथवा ऐसे युवक का कन्या वरण ना करे। यानी ऐसे लड़कों का कन्या एक्सेप्ट ना करें, वरण ना करें। यदि कन्या वरण ना करे तो कैसे प्राप्त करें, उस पर कहते हैं, अतः इस प्रकार के युवक को बाल्यकाल से ही किसी अच्छी लड़की से स्वयं अपना अनुराग बढ़ाना चाहिए। आचार्य वात्स्यायन का कहना है कि यदि युवक और युवती परस्पर एक दूसरे से प्रेम करते हो और परस्पर विवाह करना चाहते हो, किंतु सामाजिक बंधनों के कारण तथा गुणहीन, धनहीन, कुलहीन एवं माता पिता और भाइयों के परतंत्र होने के कारण युवती से शास्त्र विधि से विवाह करने में असमर्थ हो। मतलब अगर युवक माता पिता, भाई और परिवारजनों के अधीन रहे, यानी उनकी उन, उन्हीं के अनुसार चले, उनके अंडर में हो, यानी परतंत्र हो, आज़ाद ना हो, तो ये गांधर्व विधि से विवाह कर ले। किंतु आचार्य वात्स्यायन का ये भी कहना है कि यदि युवक युवती से हीन कुल का हो, धनहीन हो अथवा गुणों में कम हो अथवा पड़ोस का रहने वाला हो अथवा माता पिता भाइयों के नियंत्रण में हो, तो उसे युवती से प्रेम संबंध नहीं जोड़ना चाहिए। और यदि प्रेम संबंध जोड़कर उससे विवाह करना चाहता हो तो लड़कपन से ही उसके साथ घनिष्ठ संपर्क बढ़ाए। तो दोस्तों, इस बुक को आप तभी समझ सकते हैं जब आप इस बुक को फर्स्ट चैप्टर से पढ़ेंगे, शुरुआत से पढ़ेंगे। ठीक है, प्लेलिस्ट में जा कर के मैंने बताया कैसे प्लेलिस्ट में जाना है, वहाँ से शुरुआत से पढ़िए, आपको समझ में आएगा। कोई भी बुक को बीच से पढ़ा नहीं जाता, शुरुआत से पढ़ा जाता है। ठीक है, और उसका अनुरंजन करें जिससे विवाह के योग्य युवती होने पर वो उसके दोषों की परवाह ना करके उसके साथ विवाह करने के लिए तैयार हो जाए। आचार्य वात्स्यायन आप जिस प्रदेश में इस प्रकार कन्या को अनुरक्त कर विवाह किया जाता है, उस देश के नायक के द्वारा कन्या को अनुरक्त करने का उपाय बताते हैं। दक्षिण देश में उस प्रकार की निर्धन त्वादिहीनताओं से युक्त, यानी भारत के जो से जो दक्षिण देश है उनके बारे में कहा जा रहा है, हीनता से युक्त बाल्यावस्था में ही जिसके माता पिता मर गए हैं, ऐसे मातृ पितृविहीन अनाथ बालक मामा के घर ननिहाल में रहकर धन की अधिकता के कारण अलभ्य मामा की लड़की को, चाहे उसकी सगाई कहीं अन्य जगह हो चुकी हो, प्राप्त करने में सफल हो जाता है। अपनी मामा की लड़की को, ठीक है, बालक अपनी मामा के लड़की को इस तरह से प्राप्त करने में सफल हो जाता है। तो दोस्तों, Mahabharat में भी जो अर्जुन था वो और जो सुभद्रा थी, ठीक है, सुभद्रा की जो पिता थे और अर्जुन की जो माँ थी, दोनों भाई बहन थे। तो ये उस समय भी हुआ करता था। तो मामा की लड़की को भी उस समय प्राप्त किया जाता था, इसमें गलत नहीं था। जैसे जैसे लोग चालाक बनते गए, सबको गलत ठहराने लगे, लेकिन वो जो ऑथेंटिक है, जो एक प्राचीन भाव है, वो ख़त्म हो गया। इसी प्रकार आपने ननिहाल के मामा की लड़की के अतिरिक्त अन्य लड़कियों को भी प्राप्त कर लेते हैं। आचार्य घोटकमुख का कथन है कि इस प्रकार किसी कन्या में मेल जोल या आसक्ति होने पर उसे अनुरक्त कर लेना या विवाह कर लेना निंदनीय नहीं है, यानी बुरा नहीं है। आचार्य वात्स्यायन दक्षिण देश के आचार का वर्णन करते हुए कहते हैं कि दक्षिण देश में माता पिता से वियुक्त अनाथ एवं निर्धन होने के कारण ननिहाल में भरण पोषण पाने वाला लड़का धनवान मामा की लड़की से प्रेम संबंध जोड़कर विवाह कर सकता है, चाहे उसकी सगाई कहीं और जगह हो चुकी हो, क्योंकि दक्षिण देश में मामा की लड़की से विवाह करने की प्रथा है, धर्म है, नियम है। इसके अतिरिक्त मामा के घर रहकर गरीब लड़के भी अन्य लड़कियों से प्रेम संबंध जोड़कर तथा मेलजोल बढ़ाकर संपन्न परिवार की अलभ्य लड़कियों को भी प्राप्त करने में सफल हो जाते हैं। आचार्य घोटकमुख का मत है कि इस प्रकार मेलजोल बढ़ाकर मामा की लड़की अथवा ननिहाल की अन्य लड़कियों से प्रेम संबंध जोड़ लेना अधर्म नहीं है, किंतु व्यवहारिक दृष्टि से ये उचित प्रतीत नहीं होता। अब बालक बालिकाओं के परस्पर प्रेम संबंध प्रेमवर्धक और आकर्षण उत्पन्न करने वाली बाल क्रीड़ाओं का वर्णन करते हैं। नायक उस बालिका के साथ परिचय और आयु के अनुसार फूल चुनना, माला गुथना, घरौंदे बनाना, गुड़ियों का खेल खेलना तथा कृत्रिम खाने पीने की चीज़ें बनाना आदि खेल खेले। इसके अतिरिक्त, इसके अलावा वो उस बालिका तथा बालिका की सहेलियों, विश्वस्त दासियों, चेटियों के साथ देशाचार के अनुसार आकर्षक क्रीड़ा, पट्टी बांधकर चक्कर लगाना, मुष्टि क्रीड़ा, मुट्ठी में कोई वस्तु रखकर पूछना बूझना, बीच की उंगली छुपाकर पकड़ने के लिए कहना, पत्थर की छह गोटियों से गुट्टी खेलना तथा अन्य देशी खेलों को खेलना चाहिए। यानी लड़कियों से दोस्ती करना चाहिए, खेलना चाहिए, ऐसा कह रहे हैं। इनके अतिरिक्त व्यायाम, परिश्रम एवं शरीर का स्पर्श करने वाले खेल जैसे आँख मिचौनी, आरब्धिका, आंगुली ताड़िका आदि देसी खेल प्रेमिका कन्या तथा उसकी सहेलियों के साथ खेलना चाहिए।
आचार्य वात्स्यायन का कहना है कि यदि कोई बालक किसी संपन्न परिवार की कन्या के साथ विवाह करना चाहता है तो वो बाल्यावस्था में उस कन्या से संपर्क कर उसके साथ खेले, उससे मेलजोल बढ़ाए, उससे मेलजोल बढ़ाने के लिए तरह तरह की बाल क्रीड़ाएँ करे। आचार्य बचपन में खेले जाने वाली बाल क्रीड़ाओं का वर्णन करते हुए कहते हैं कि बालक को चाहिए कि वो बचपन में उस बालिका के साथ आयु के अनुसार फूल चुनना, माला गूंथना, गरुदा बनाना, गुड़ियों का खेल, खाना पीना बनाना आदि सर्वदेशिक क्रीड़ाएँ करें। ये क्रीड़ाएँ सामान्य रूप से सभी देशों में खेली जाती है। <clears throat> इसके अतिरिक्त कुछ देशीय खेल क्रीड़ाएँ हैं जो विशुद्ध क्षेत्रीय क्रीड़ाएँ हैं, जिन्हें अक्सर देहाती बच्चे खेलते हैं। प्रेमी बालिक बालक बालिकाओं को बचपन में उन खेलों को खेलना चाहिए। बालक इन देशीय खेलों को बालिका तथा उनकी सहेलियाँ, दासियों और नौकरों के साथ खेलें, जैसे आकर्षक क्रीड़ा। आकर्षक क्रीड़ा का अर्थ है अक्षय क्रीड़ा अर्थात पासे का खेल अथवा मतलब उस समय खेला जाता था ये सब खेल, ठीक है। देहाती बच्चे कोड़ियों से खेलते थे। कोड़ियों के खेल को भी आकर्षक क्रीड़ा कहा जाता है। पट्टिका क्रीड़ा का अर्थ है यशोधर ने पट्टिका गठन किया है, अर्थात पट्टी बांधने का खेल अथवा आंख में पट्टी बांधकर छूने का खेल। मुट्ठी दूत एक देशी खेल है। इसमें बालक बालिका हाथ की मुट्ठी में कोई वस्तु रख कर पूछता है कि बताओ मुट्ठी में क्या है, बुझे तो जाने, अथवा एक मुट्ठी में कोई वस्तु रखकर और दूसरी मुट्ठी खाली रखकर पूछना कि बताओ अमुक वस्तु किस मुट्ठी में है और कौन खाली है। उपयुक्त छोटे छोटे अथवा बच्चों के छोटे छोटे शर्त वाले खेल अथवा जूस ताश चित्तपट खेल खेल खेलना। मध्यम अंगुली ग्रहण क्रीड़ा का अभिप्राय है एक हाथ की उंगलियों को संपुटाकार बनाकर और मध्यम बीच की उंगली छिपाकर कहना कि बीच की उंगली पकड़ो, यदि उसे पकड़ लेता है तो जीत जाता है। इस तरह का खेल, और यदि नहीं पकड़ पाता तो हार जाता है। सट पाषाण क्रीड़ा गुट्टी का खेल है। इसमें चार पांच लड़कियां बैठकर पत्थर की छह गोटियां लेकर बारी बारी से शर्त में शर्त के साथ ऊपर उछाल कर लोकती है। यदि गुट्टी गिर जाती है तो हार जाती है। ये सतर्क खेल है। इसके बाद अब शरीर को स्पर्श करने वाले परिश्रम के खेलों का वर्णन करते हैं, जैसे आँख मिचौनी का खेल। इस खेल में कई खिलाड़ी होते हैं। उसमें एक चोर बनता है, प्रमुख खिलाड़ी चोर की आँख मूंद लेता है, शेष सभी खिलाड़ी भाग भाग कर छिप जाते हैं। जब सब छिप जाते हैं तो उसकी आंखें खोल दी जाती है। चोर उन्हें ढूंढता है, जो पहले देखा जाता है या छू लिया जाता है वो चोर बनता है। फिर उसकी आंखें मूंदी जाती है, शेष सभी खिलाड़ी छिपते हैं। इस प्रकार ये क्रम चलता है। आरब्धि का क्रीड़ा क्या है, इसका कुछ पता नहीं चलता। कामसूत्र टीकाकार यशोधर ने इसका अर्थ कृष्ण फल क्रीड़ा किया है। कृष्ण फल क्रीड़ा क्या है, टीकाकार ने भी इसका अर्थ स्पष्ट नहीं किया है।
कहीं इसका अभिप्राय छूकर तेजी से भागना तो नहीं है। लवण बीतिका का अभिप्राय है नमक की हाट लगाना। अनिल तार्दिका का अर्थ है दोनों हाथ फैलाकर चक्र के समान चारों ओर घूमना। गोधूम पूंजिका का तात्पर्य है गेहूं के ढेर में प्रत्येक खिलाड़ी पैसे डालकर मिला देते हैं। फिर ये जितने खिलाड़ी होते हैं बराबर बराबर उतने हिस्से करते हैं। फिर एक एक खिलाड़ी अपनी इच्छा से एक एक ढेर लेकर पैसे ढूंढता है। उनमें जो नहीं पाता उसे दूसरे लोग पैसे देते हैं। अंगुली ताड़ी का वो खेल है जिसमें एक खिलाड़ी आंखें मूंद लेता है और अन्य खिलाड़ी उसके सिर पर खोटका मारते हैं। फिर उससे पूछते हैं कि किसने खोटका मारा है। यदि वो बता देता है तो जीत जाता है और जिसका नाम बताता है वो चोर हो जाता है तथा फिर उसे आंखें मूंदनी पड़ती है। इसी प्रकार और भी बहुत से देशी खेल होते हैं जिन्हें खेलना चाहिए। अब युवक नायक के करणीय प्रयत्नों को बताते हैं। नायक अपनी प्रेमिका नायिका की विश्वास पात्र सहेलियों के साथ मित्रता करे और निरंतर जान पहचान बढ़ाए। वो नायक धाय की लड़की को अपनी प्रिय और हितकर बातों से अच्छी तरह अपने अनुकूल कर ले, क्योंकि अनुकूल होने पर वो धाय की लड़की प्रसन्न होकर उसके हाव भाव से उसके अभिप्राय को जानती हुई भी किसी से प्रकट ना करती हुई नायक नायिका को मिलाने का प्रयास करेगी और बिना कुछ कहे ही मिलाने में आचार्य का काम करेगी। और नायिका के मनोभावों को ना जानते हुए भी वो धाय की लड़की अनुराग से नायक के गुणों की ही प्रशंसा करे, जिससे नायिका नायक पर अनुरक्त हो जाए। आचार्य वात्स्यायन का कहना है कि नायिका को अपनी और आकृष्ट करने के लिए नायक नायिका की विश्वास पात्र सहेलियाँ तथा धाय की लड़की से मेलजोल बढ़ाए, क्योंकि वे नायिका के मनोभावों को अच्छी तरह समझकर उससे नायक के गुणों की प्रशंसा कर नायक की ओर उसे आकृष्ट कर सकती है। और नायिका का जिस जिस वस्तु में कौतूहल हो, उस उत्सुकता हो, उन्हें लाकर नायिका को दे। और खेल के वे सामान जो अद्भुत हो, अपूर्व हो और जो दूसरी लड़कियों के पास ना हो या बहुत कम लड़कियों के पास हो, उन्हें लाकर वो सहज ही प्रदान करें। जैसे अनेक प्रकार के रंग बिरंगे चित्रों से अलंकृत थोड़ी थोड़ी देर में भिन्न भिन्न रंग बदलने वाली रंग बिरंगी गेंद और डोरा, लकड़ी, सींग, हाथी दांत की बनी हुई और मोम, मैदा या मिट्टी की बनी हुई तरह तरह की पुतलियाँ, गुड़िया और अन्य खिलौने लाकर दें। और खाना बनाने के लिए रसोई के सामान लाकर खिलाएं, दिखाएं। एक काठ पर यानी लकड़ी काष्ठ पर बने हुए मेढ़ों के जोड़े, स्त्री पुरुष के संयुक्त चित्र, लकड़ी के बने हुए भेड़ बकरियों के जोड़े, मिट्टी, बांस और लकड़ी के बने हुए देवी देवताओं के मंदिर, तोता, मैना, कोयल, तीतर, बटेर, मुर्गे आदि के पिंजरे, चित्र विचित्र आकृतियों से युक्त अलंकृत जलपात्र, यंत्र बीना, श्रृंगारदान, महावर, मैनशील, हरिताल, हिंगुल और काजल तथा चंदन, कुमकुम, सुपारी, पान आदि वस्तुएं गुप्त रूप से प्रदान करे और कुछ प्रत्यक्ष वस्तुएं गेंद आदि प्रत्यक्ष दे और नायिका के मनोनुकूल उन वस्तुओं को उपहार में दे जिससे प्रसन्न होकर नायिका नायक पर अनुरक्त हो जाए। आचार्य वात्स्यायन का कथन है कि नायक को चाहिए कि वो नायिका को अनुकूल करने के लिए उसकी पसंद की तरह तरह की कौतूहल पैदा करने वाली अद्भुत और एवं अपूर्व वस्तुएं, खिलौने, गुड़िया लाकर दे जो दूसरी लड़कियों के पास ना हो और नायिका ने जिन्हें कभी ना देखा हो, क्योंकि ऐसी अद्भुत वस्तुएं पाकर नायिका प्रसन्न होती है और नायक की तरफ मुखातिब होती है। इसके अतिरिक्त नायक रंग बिरंगी गेंदे, लकड़ी, सींग और हाथी दांत की बनी हुई वस्तुएं, मोम या मिट्टी की बनी हुई तरह तरह की गुड़िया, पुतलियाँ, ये सब गिफ्ट दे। मतलब उस समय जैसा गिफ्ट पाया जाता था उस तरह का गिफ्ट लिखा गया है। पुतलियाँ और रसोई की सामग्री लाकर उपहार में दे और लकड़ी पर उत्कीर्ण स्त्री पुरुष के मिथुन जोड़े, भेड़ बकरियाँ के जोड़े तथा देवी देवताओं की जुगल मूर्तियाँ लाकर उपहार में प्रदान करें। इनके अतिरिक्त मिट्टी, बांस या लकड़ी के बने हुए पिंजरे में तोता, मैना, कोयल, तीतर, बटेर आदि तथा चित्र विचित्र आकृतियाँ जिस पर बने हो ऐसे जलपात्र, गुलदस्ते, यंत्र बीना, श्रृंगारदान, महाभारत चित्र बनाने के लिए तरह तरह के रंग, चंदन, कुमकुम, पान, सुपारी, इत्रदान आदि वस्तुएं लाकर भेंट स्वरूप प्रदान करें। इनमें कुछ वस्तुएं एकांत में गुप्त रूप से छिपा कर दे और कुछ वस्तुएं सबके सामने प्रत्यक्ष में उपहार के रूप में दे और ऐसी वस्तु भी उपहार स्वरूप प्रदान करें जो नायिका को प्रिय हो अथवा जो नायिका के पास ना हो तथा जिससे प्राप्त कर नायिका नायक पर अनुरक्त हो जाए। इस प्रकार परिचय बढ़ जाने पर नायक एकांत में मिलने के लिए प्रार्थना करे और उससे ऐसी प्रेम भरी बातें करे। यदि नायिका चोरी छिपे वस्तुएं देने का कारण पूछे तो माता पिता का भय बताने अर्थात हमारे या तुम्हारे माता पिता को पता चल जाएगा तो वे नाराज होंगे और दी जाने वाली वस्तुओं के दूसरे की चाहने की बात बताए अर्थात दूसरा कोई इसे देखकर स्पृहा करने लगेगा। नायक नायिका दोनों के अनुराग बढ़ जाने पर यदि नायिका नायक की बातों में मन लगाए तो नायक अवसर के अनुकूल प्रेम की मनोरंजक कथाएं सुनाकर उसका मनोरंजन करें। विस्मयजनक बातों में रुचि होने पर नायक उसे आश्चर्यजनक जादू का खेल दिखाकर उसे और आश्चर्य में डाल दे। कलाओं में कौतूहल होने पर कलात्मक कौशल के द्वारा और गीत में रुचि होने पर कर्ण सुखद मधुर गीत सुनाकर उसे अनुरंजित करे। अश्विन मास की अष्टमी और शरद पूर्णिमा को कौमुदी महोत्सव के दिन, देव यात्रा तथा ग्रहण के दिन एवं घर आने पर नायक उसे झुमका, जूड़े में बांधने की मालाएं, मोम, कपड़े, अंगूठी, जेवर, आभूषण आदि उपहार में दे, किंतु ये ध्यान रखे कि उन्हें देने में कोई हानि ना हो।
नायिका की धाय की लड़की नायिका से ये युवक अन्य युवकों की अपेक्षा काम कला में विशेष कुशल है। इस प्रकार कहकर चौंसठ कलाओं की शिक्षा ग्रहण करने के लिए उसे युवक की ओर प्रवृत्त करें। धाय की लड़की के द्वारा इस प्रकार उपदेश दिए जाने पर नायक अपने समस्त रति कौशल को नायिका पर प्रकट कर दे। नायक हमेशा सुंदर वेशभूषा से सज धज कर नायिका के सामने से गुजरे और प्रेम भाव को मन में रखते हुए नायिका चेष्टा और संकेतों के द्वारा उसके भावों को जान ले, क्योंकि प्राय युवतियाँ परिचित और बार बार दिखाई देने वाले युवकों को अधिक चाहती है, किंतु चाहते हुए भी लज्जावश संभोग नहीं कर पाती। ये प्रयोपाद है। इस प्रकार बाला नायिका का उपक्रम नामक इतना प्रकरण समाप्त हुआ। अब इंगिता सूचन प्रकरणम यानी इंगित करना, जिसको नायिका अपने भावों को इशारों से सूचित करे, ये पहले कहा जा चुका है। अब उनके प्रकाशन की विधि को कहते हैं। अब इंगिता का चेष्टाओं का वर्णन करेंगे। आचार्य वात्स्यायन का कहना है कि युवती युवती नायिकाएं चाहती हुई भी लज्जावश नायक नायक को प्रेम युवतियों से नहीं मिल पाती, अतः उन्हें इशारों और चेष्टाओं के द्वारा अपने मनोभावों को प्रकट करे। और प्रेमी युवकों को चाहिए कि वो युवती नायिक नायिकाओं के संकेतों, इशारों, चेष्टाओं, मुख मुद्राओं से उनके मनोभावों को समझे। आचार्य का कथन है कि युवती नायिकाओं द्वारा प्रकट किए जाने वाले भाव और संकेत दो प्रकार के होते हैं, शारीरिक और मानसिक। प्रथम शारीरिक चेष्टाओं का वर्णन करते हैं। युवती नायिकाएं अपने प्रेमी युवकों को सामने से नहीं देखती और नायक के द्वारा देखे जाने पर अर्थात आंखें मिल जाने पर लज्जा से आंखें नीचे कर लेती हैं, किंतु अपने प्रेमी नायक को अपने संग को अपने अपने प्रेमी नायक को अपने अंगों को, स्तन आदि अंगों को किसी न किसी बहाने दिखा देती है। यदि नायक असावधान अकेला दूर हो तो वो उसे बार बार दिखाती है। नायिका अपने अंगों को दिखाती है नायक को, और नायक के द्वारा कुछ पूछे जाने पर वो मुस्कुराती हुई नीचे मुँह किए हुए होकर धीरे धीरे अस्पष्ट शब्दों में उत्तर देती है। उसके पास बहुत देर तक रहना पसंद करती है। दूर खड़ी हुई वो नायक मुझे देखे ऐसा सोचती हुई परिजनों से मुंह पिचका कर बातें करती है, किंतु उस स्थान को छोड़ने की इच्छा नहीं करती। नायिका वहाँ कुछ भी देखकर हंसने लगती है, वहीं पर रुके रहने के लिए बातों का सिलसिला जारी रखती है। गोद में लिए हुए बालक का आलिंगन और चुंबन करती है, परिचारकों के मस्तक पर तिलक लगाती है अथवा परिचारिका से अपना तिलक बिंदी ठीक कराती है और शैलियों का सहारा लेकर तरह तरह के हाव भाव प्रदर्शित करती है। एक वो नायिका अपने प्रेमी नायक के मित्रों पर विश्वास करती है और उनकी बातों का बहुत आदर करती है, मानती है और उनके परिचारकों नौकरों के साथ साथ बातें करती है, स्नेह करती है और जुआ खेलती है तथा उन्हें मालिक की तरह काम करने के लिए आदेश देती है और उनमें नायक के विषय में चर्चा होने पर वो सावधान होकर ध्यान से सुनती है।
अपने धाई की लड़की के कहने पर नायक के घर आवास पर जाती है और उसे धाई की लड़की को मध्यस्थ बनाकर नायक के साथ द्यूत क्रीड़ा, जुआ खेलने और बातचीत करने की इच्छा करती है और नायक के सामने बिना सजे धजे अलंकृत होकर नहीं जाती और नायक के द्वारा कर्णभूषण, अंगूठी अथवा माला मांगे जाने पर बड़ी दृढ़ता से शरीर से उतार कर सखी के हाथों नायक के पास भेज देती है और नायक के द्वारा दी हुई वस्तुएं धारण कर लेती है। दूसरे नायकों की चर्चा होने पर उस खिन्न वो उदास या खिन्न हो जाती है और उसके समर्थक लोगों के साथ संसर्ग नहीं करती। आचार्य अब दो प्रकरणों का उपसंहार करते हैं। इस विषय में दो श्लोक भी हैं। इस प्रकार युवती नायिका के हाव भावों से युक्त चेष्टा और संकेतों इशारों को देखकर जानकर उसके संभोग के लिए उन उन उपायों प्रयोगों का प्रयोग करना चाहिए। कन्या तीन प्रकार की होती है, बाला, तरुणी और प्रौढ़ा। आप क्रमशः उनका उपक्रम बताते हैं। बाला नायिका को बाल क्रीड़ाएं और खे, खेल खिलौने से, युवती नायिकाओं को काम कलाओं से और प्रौढ़ा नायिकाओं को उसके विश्वास पात्र परिजनों, सहेलियों या नौकर चाकरों के द्वारा वश में किया जा सकता है। आचार्य वात्स्यायन ने यहाँ पर करने योग्य तीन प्रकार की नायिकाओं का उल्लेख किया है, बाला, युवती और प्रौढ़ा। इनमें बाल क्रीड़ाओं में रत रहने वाली बाला नायिकाएं होती हैं, यानी छोटी, उसे खेल खिलौने से रिझाकर वश में करना चाहिए। काम क्रीड़ाओं में रुचि रखने वाली नायिका नायिका युवती कहलाती है, उसे काम कलाओं के कौशल से वश में करना चाहिए। वात्सल्य भाव रखने वाली नायिका प्रौढ़ा होती है, यानी मैच्योर होती है, उसे उसके विश्वास पात्र परिजनों, सहेलियों, धाई की लड़की, नौकर चाकरों पर स्नेह करके उनके माध्यम माध्यम से वश में करना चाहिए। नेक्स्ट चैप्टर एक पुरुषाभियोग प्रकरणम, तो ये चैप्टर हम लोग नेक्स्ट वीडियो पे पढ़ेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।